आज मैंने शिमला मिर्च और टमाटर स्टफ़ बनाया है तो देखिए कितना यम्मी दिख रहा है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं कविता और Gupta Creative recipe में आप सभी का स्वागत है। आज मैं Bharwa Shimla mirch और टमाटर के बनाने वाली हूं। तो इसको बनाने के लिए मेरी वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम शिमला मिर्च लिया है और तीन को टमाटर लिया है। आप इस चाहे तो शिमला मिर्च की जगह पूरा टमाटर भी ले सकते हैं, आप पूरा शिमला मिर्च का भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको साफ़ कर लिया है, इसके जो भी अंदर का बीज है सब निकाल लिया है और टमाटर को भी मैंने इसमें से निकाल लिया है। तो इसको हम स्टफ़ कर लेते हैं। टमाटर के जूस को मैंने अलग से रख लिया है, इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। आलू की स्टफिंग तैयार कर लिया है, जैसे पराठे के लिए तैयार करते हैं, तो इन सभी में हमें भरना है। तो चलिए एक एक करके भर लेते हैं। इसी तरह से टमाटर में लेंगे। आप चाहे तो आलू की जगह पनीर और प्याज का भी स्टफिंग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए अब ये हमारा सब फिल हो गया है, तब हम बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई गर्म हो गया है तो यहाँ मैंने दो बड़ा चम्मच ऑयल डाल दे रही हूँ। एक चम्मच तिल डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट आता है। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, कुछ देर तक भूनेंगे। आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और इन सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही करेंगे, नहीं तो मसाला जल भी सकता है। मसाला अच्छे से पक गया है, जो टमाटर से जूस निकला था उसको डाल देंगे और इसको भी अच्छे से पका लेंगे। मसाला पक गया है, इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारा पेस्ट तैयार हो गया। तो अब इसमें हम शिमला मिर्च डाल देंगे। एक एक करके शिमला मिर्च मसाले में रख देंगे और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस तरह से बनाने पर। तो टमाटर को भी नहीं डालेंगे जब तक कि शिमला मिर्च आधा पक नहीं जाता है। अभी शिमला मिर्च को मसाला में डाल लिया है। अब इसको हम ढककर पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। तेज़ करेंगे तो मसाला जल भी सकता है और बीच बीच में हम चेक भी करते रहेंगे कि मसाला जल तो नहीं रहा है और इसको पलटते रहेंगे शिमला मिर्च को। चेक कर लेते हैं। तो देखिए Capsicum बिल्कुल गल गया है और इस चारों तरफ से रोस्टेड भी हो गया है। तब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। एक एक करके टमाटर को बीच में मसाले में रख देंगे और इसको पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे ताकि ये भी अच्छे से गल जाएगा और ये सिक भी जाएगा नीचे से। देखिए टमाटर भी इस तरह से पक रहा है, बिल्कुल भी गला नहीं है अभी। तो इसी तरह से कुछ देर तक पकाएंगे और इसमें जो मैंने स्टफिंग किया था वो मसाला बच गया है तो उसे थोड़ा पानी मिला के डाल देंगे। इस मसाले को डालकर दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे ढककर। हल्के हाथ से ही चलाएंगे, नहीं तो ये मसाला निकल भी सकता है बाहर। सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो देखिए शिमला मिर्च और टमाटर बहुत अच्छे से पक गया है और बहुत ही यम्मी दिख रहा है। तो इसको आप रोटी के साथ या चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसको और भी टेस्टी और यम्मी बनाने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पनीर कद्दूकस कर दे रही हूँ। आप चाहे तो इसके ऊपर नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं या फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। तो देखिए कितना प्यारा लुक आया हुआ है, बहुत ही टेस्टी दिख रहा है। तो चलिए अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं।
फ्रेंड्स, ये Bharwa Shimla mirch और टमाटर बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। यकीन मानिए आप अपने घर में ज़रूर इसको ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी आज की पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की मेरी ये शिमला मिर्च की सब्ज़ी कैसी बनी हुई है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल करें, जिससे कि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thanks for watching my video.